लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और ड्रेल आइकून को प्रेस करें पद्मालया, पद्मकरा, पद्मपत्रनिवेक्षना, वन्दे पद्ममुखीन देवी, पद्मनाह प्रिया महमी, पद्मालया, प्यारे भाईयों, और प्यारी बहनों, भीकारी को बाद्शाह और बाद्शाह को भीकारी का दर्जा दिने वाले मेरे वूटर दाता हो, हमारे ख्षेत्र के वयोवरेद्ड और लोकप्रियने ताके आखसमिख जिधन की वज़ा से, मेरी पार्टी ने आपकी सेवा का भार मुझे मौजवान कंधों पर सौपा है, जिसका फैसला आपको करना है, भाईयो, मैं आपसे ये नहीं कहता हूँ, कि आप मुझे अपना वोड़ दे, आप मुझे मैं ले चुने, नगर मैं आपसे इतना जरूर कहता हूँ, कि आप इतना भर जरूर सोच लें, कि आप अपना मूल में वोड़ दे कर किसे चुन रहे हैं क्या वो वाकर इमानदार रहेगा क्या वो जनता की सेवा जनता की खिद्मत बिना किसी स्वार्थ और लालश के करेगा और सबसे बड़ी बात तो ये कि हम ये देखें कि उसके पास इतनी ख्षमता है हमसे वो जो वादे कर रहा है हम गरीब जनता से जो वादे कर रहा है उन वादों को पूरा करने के लिए उसके पास इतनी ताकत है जने माताओ बहनों अगर आपको मेरे अंदर मेरी बातों में सच्चाई नदर आती है तो अपना आमूर ले वोट देकर मेरी युवा भावनाओं को विजई बनाए इलेक्शन जीतने के बाद सबसे पहला काम जो मैं करना चाहता हूँ वो है शराब बंदी जो हमारी माताओं, बेहनों के दुखों और आस्वों का कारण बनी हुई है जिसे पीकर इंसान हैवान बन जाता है मैं अपने खेत्र से शराब को इस तरह घाइब कर दूगा जैसे हमने अपने देश से घरीबी को घाइब करने का प्रम लिया है जाहे मान न बता जाहे देश वाट पर सुरेश प्रकाश बोल ला हूं जी हाँ जी हाँ, सब सुचारू रूप से चल ला वो क्या था कि कुछ कारे करता हूं कि आवश्कता पड़ेगी और साथ में दस लिटर मिट्टी का तेल में पतला अजी घास लेट जी हाँ, जी धन्यवाद अच्छा पर ना, जी आज कल घर-घर में बिजली है फिर यह घास लेट किसली है पार्टी ओफिस में आग लगाने कि क्या, भाई ये ये जाल हमारी समाज में नहीं आई हमने धेर सारे एलेक्शन लडाए लेकिन आइसा कभी नहीं किया क्यों आप आशा जी आप लोगों ने एलेक्शन लडाए हैं और मैं एलेक्शन लडाँ खबर ये उड़ेगी कि आग अपोजीशन ने लगाई है और आग से राख इकठा होती है और वो राख दिखा कर हम बूट इकठा करेंगे याद रुखिए हमदर्दी से वोटों की बरसात होती है हर लगे ना फिटकरी रंग चोखाई चोखाई वाव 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 अमिरपूर निर्वाचन क्षेत्र से लोग कल्लैंड पार्टी के श्री सूरज प्रकाष निर्वाचित घोशित कर दिये गए है उन्होंने अपने निकटम प्रतिद्वन्वी श्री निर्बल को दस हाजार से अधिक वोटों से हरा दिया है तरवेदी जी ये बाइलेक्शन की जीत मेरी नहीं बलकि आपकी विज़े है आपका आशिरवात है सूरज मैं उतना ही खुश हूँ जितना के तुम ये हमारी पार्टी की जीता है तुम पर जो बुरुसा किया वो तुमने पूरा गिया और सूरज तुम मुझे बड़ा मानते हो आधर करते हो इज़त करते हो इसलिए मैं तुमें कामजाबी के गुर बताता हूँ जी हुकम की जी बेटे तुमारी नजर हमेशा आस्मान पर रहनी चाहिए और जब भी मौका मिले सीड़ी चाड़ते चले जाओ और कभी मुर कर न देखना और ना कभी सोचना कि किस के कंदे पर तुम अपने पाउं राकर उपर आये थे मसल मशूर है बड़ी मचली का श्कार करने के लिए छोटी मचली को चारा बनना पड़ता है आपका अशिरवाद रहा तो एक दिन सारी बड़ी मचलीया मेरे जाल में होगी भाई जी स्वरगवासी मंत्री जी की सीड़ जीत कर मैंने ये तो साबित कर दिया है कि मैं किस काबिल हूँ अब मेरे मंत्रीबत के बारे में क्या विचार है हाँ दारसल मैं उसी के बारे में तुम से बात करना चाहता हूँ आप संधिया तुम्हें भूला क्या जरूरत है तुम तो खुद एक भूलो ए तुम्हें मेरे मेले बनने के कोई खुशी नहीं हुई हाँ बहुत हुई लेकिन अफसोस भी हुआ कि तुम्हारी जीत की खबर रेडियो पर सुनी माफ कर दो भई दरसल पार्टी के लिए ये बाई एलेक्शन बढ़ा ही प्रस्टीजियर था हूँ मगर मेरे लिए ये मामूली से जीत है शुरुआत है अब राजनेतिक दाओ पेच की बाजी जीतने के लिए तुम्हारी मदद की साथ बढ़ी बहला मैं राजनी थी मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती है संधिया ते मैं यादे तुम कहा करती थी कि हर मर्द की सफलता के पीछे एक औरत का हत होता है मैं तुम्हारा मज़ा कोड़ाया करता था तुम सोच सकती हो संधिया हाई कमांड का भेजा हुआ अबसरवर मुझे मंत्री बनाने के लिए सिफारिश करने को ते यार मंत्री बनने के बाद इज़त, शहरात, तौलत सब कुछ बढ़ जाएगा और आने वाले दिन सिर्फ खुश्याई लेकर आएगा मुझे बड़ी खुशी है कि तुम्हारे सपने पूरे हो रहे है मगर इन सपनों को हाकिकत में बदलने के लिए मुझे उसको खुश करना होगा, चारा डालना होगा हमारे किस्मत की कुझे उस अबजरवर के हाथ है मगर उसकी एक चोटी सी शर्त है कांसी शर्त? उसने तुम्हें मेरे साथ देखा है और भाईजी से कहलवाया कि वो तुम्हारे साथ एक रात गुजरना चाहता कोई और अपने में भी सोच नहीं सकती कि उसका प्रेमी जो उसका पती होने वाला है कभी ऐसी बात अपने मुझे कहेगा अपने अब इलाशा को पूरा करने के लिए ऐसी गटिया बात अपने मुझे नहीं निकानी चाहिए थी अगर तुम सचिक प्रेमी और मर्द होते तो शेतान का गला उसी वाक्त गोल देते जब उसने तुमसे अपनी प्रेमी का मांगी थी तुम इतनी सी बात का बतंगर बना रहे हैं जरा आने वाली जिंदगी के बारे में सोचो संधिया उस शान और शौका तुम अखेला भागीदार नहीं होगा तुम्हारी शान भी तो कितनी बर जाएगी और फिर इस रात का किसे पता चलेगा सुभा तुम भूल जाना मैं भी भूल जाओंगा उस अब्जरवर की ताकत को समझे दे वो बहुत बड़ा अगमी है प्लीज मच्छो मुझे मेरे बदल पे किरे रहते महसुस होते हैं एक लड़की के लिए अपनी इसमत को चारा बनाना किसी दूसरे के बिस्तर पे अपने अत्मस्हिनमान को बिचाना आज़ा नहीं है छोड़ दो मेरा पागल मत मन संध्या तेरी ये जरा सी बेवखूफी हम दोनों को बरबात करतेगी जब तक ये हाथ मैंने पकला है लोग तो ये संध्या देविश के नाम से बुकारेंगी जिस दिन छोड़ दिया सबात परा जाएगी सारी भाशा भूल जाएगी भाशार देना आसान है काम्यावी की जिन्दगी जीना इतना आसान है सरा सोच तु मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है अगर मैंने शादी से कार कर दिया तो क्या जवाब देगी जब लोग पूछेंगे कि तिरा बच्चा किसका पाप है दंकिया देने की कोशिश मत करो तुम जैसे घटी आदमी के साथ रहने से मैं बैतर समझूगी कि सारी दुनिया को बता दू मेरे बच्ची का पाप मर गया एक ओरत तुम जैसे आदमी के साथ पवित्र अगनी के फेरे लेने से बैतर समझेगी कि उसे खंप कर दे और फासी पे चड़ जाए Now get out अलो कनवर इंटरप्राइज मैं जगन बोल रहा हूँ रहा हाँ Boss Boss दो सुजलन गए हुए दो दिन में आ जाएंगे हाँ जी हाँ आपका माल पुछ जाएगा कल शाम तक पुछ जाएगा ओक बास ओक साह से अप अलो कनवर इंटरप्राइज़ अलो कनवर इंटरप्राइज़ बुडम बोल बॉस कनवरलाल जी का परसनल असिस्केंट कनवरलाल कनवर एंटरप्राइज़ का मालिक कहिए आज सुबह विदेश से कनवरलाल जी का फोन आया था उन्होंने कहा कि आप राजनीती के मैदान में कूदे हैं तो यह महंगा खेल खेलने के लिए पैसे की जरुवत पड़ेगी पांच लाक रुपए भिजवाए हैं क्या आपने सलीम सर आपके मालिक मिस्टर कनवर लाल ने यह पैसा मुझे खरीदने के लिए एडवांस भी जाए ताकि में उनके हाथ का खिलोना मन जाओं नहीं सुरज प्रकार जी कनवर इंटरप्राइज की यह परंपरा रही है कि उभरते हुए लीडरों की मदद की जाए मद विए खतंतद और डाले हुए चारे में क्या फर्खोता है मैं अच्छी तरह से जानता है और सुझारे कनवर लाल और उसकी धंदों को वह उनको पैसा देता है जो सप्ता में होते थाकि उसके काल यह काहर Черवक प पर करता प Right वगर इस बार तुम्हारे कनवरलाल को मुझे पैचानने में थोड़ी सी भूल हुए मैं जनता का सेवक हूँ और एक सचा सेवक होने के नाते मैं कनवरलाल और उसके धंदों का सब्राश कर दूँगा जगर के दूर से शेवर सर मैं आपको मेसेश कनवरलाल जी तक पहुचा दूँगा नमस्कार सुरज पाई लोग लक्षमी आई हमरे द्वार और हमी कह गोली मार इसनी बड़ी रखम वापस कर दी और उपर से का रहा है आप आल मुझे मार आप लोग इतने ही समझदार होते तो आज तक आते ना रहते हैं हाई कमाड आपको भी राम जी की किरपा से एकाद अलक्षन लड़वा देती है यह रखम जो उसने भिजवाई थी वो तो राई थी राई मुझे परवत चाहिए परवत कनवरलाल कोई मामूली शाय नहीं है आज राज जब मैं उसके स्मगलिंग के सामान पर छापा मारेंगों और उसको पुलिस के हवाले करोगा तब देखना तमाशा जनता की हमदर्दी और जो शहुरत मिलेगे वो इन कागज के पुलंदों से कहीं ज्यादा होगा और जनता की मांग पर मंत्रीपद मेरे सामने होगा साथियो बोला रहे हैं जहर भले ट्रक बनवरलाल को उसके कोड़ मों की सजा हम दिल्वाएंगे चाहे वारी जानी कोने तरी जाए इन ट्रकों को मशहर के अंदर नहीं जाने जाएंगे आओ मैं लोग कल्यार पार्टी का एमेले हूँ जब तक पुलिस यहां नहीं पहुंचाती तब तक यह ट्रक एक इंच भी यहां से नहीं लेगा अज़ा लुगा लुगा है तो उमीद से कुछ ज्यादा ही होगा अज़ास प्रकाश कार्य करताओं की लाशें कनवरलाल के गले के फंदे वो और फितन करतेंगी अब मुझे मंत्र गंने से कोई नहीं रोख सकता युवा MLA सुरज प्रकाश ने साहस दिखाते हुए कनवर एंटरप्राइजेज के नाजाइज माल ले जाने वाले ट्रक जो रास्ते में चार आदमियों को कुचल गए थे पुलिस के हवाले कर दिया जिसके कारण आज कनवर लाल जैसे बारसूख आदमी को अदालत में हाजिर होना पड़ा कितना खुबसूरत आदमी है ये कनवर लाल वाँ क्या परस्नेलिटी है आरे सूरज परकाश भी बड़ी हिम्मत वाल आदमी है परस्नेलिटी है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो औ्याओ कर दो औ मिस्टर कनुरलाल आपकी जमानत दस लाख रुपे नकट के वज मन्जूर की जाती है मुझे पहचाना मिस्टर सुरज प्रकाश अच्छी कराश दा ग्रेट मिस्टर कनवरलाल यह जानते हुए भी मेरा पैसा वापस कर दिया ऐसे कौन से कांटे थे उसमें क्योंकि मैंने देश सिवा की शपत लिये मैं राजनीती को नई दिशा नया मोर देने आया हूँ दौलत मुझे नहीं खरीच सकती कनवरलाल है ओ रेली लेकिन कुर्सी की लालच आपको खरीच सकती है और उसके लिए आप घटिया से घटिया अरकत कर सकते हैं ताज्यूप की बात तो यह है कि आप जैसा घटिया आदमी क्यारेक्टर की बात करता है सलीम सर मलस आप उसर इनका इत्यास तो बताना बड़ा रोमाचकारी इत्यास है सर 1978 में प्रोफिसर की मारपीट के जुर्म में कॉलिज से निकाले गए लेकिन अपने ही जैसे चंसाथियों को गुम्रा करके कॉलिज के बाहर धरना दे दिया और स्टुएंट डीडर बन गए 1980 में दंगों के दौरान लूट मार करते वे पकड़े गए लेकिन नेतागिरी की आड़ लेकर सजा से साफ बज गए 1984 में एक शरीफ लड़की को अपने प्रेम जाल में फसा कर उसे बिन ब्याही मा बनने का सौभाग तरदान किया और उसे भी पीप दिखा कर भाग निकले और 1988 में मंत्री बनने का सपना देख रहे हैं जनता की सेवा का बीड़ा उठाया अरे MLS आप तो पसीना पसीना होगे सिर्फ आदा गेंट आपके बारे में छान बिन की है तो यह हाल है अगर पुरा हित्यास खोज निकाला तो हार्ट फेल हो जाएगा आपकी पोजिशन खाक में मिल जाएगी जैस्ट रिमेंबर दैट मिस्टर सुरज प्रकाश मेरे ट्रक रोकने के तुमारी हिम्मत कैसे हुई क्योंकि वो नाजाइश शराब ले जा रहे थे मिस्टर कनवरलाल जो कानून जुर्म है तुम देश के कानून के बुजरिम हो तुम बगवास कर रहे हो इस तरह तो हर बिजनसमें मुजरिम है एक कंपनी का नाम बताओ जो खातों में हेर फेर नहीं करती एक इंसान का नाम पताओ जो इमांदर इसे इंकम टेक्स देता जो जान बुचकर सरकार की आँकों में धूल नहीं जौंकता अगर ऐसा ना करे तो आसमान को छूती हुए इमारते हवासे बाते करती हुए कारे कहां से आसल करेगा लेकिन कनवरलाल ने जान हतेली पर रखकर दौलत कमाई है व मेरी हिम्मत और दिमाग करने की जाए अब आइंदा मेरे बिजनस के बारे में फैसला करने की कोशिश मत करना कि वह अच्छा है या बुरा वर्नों में तुमारी जिन्देगी का फैसला करने पर मजबूर हो जाओंगा तुम्हें ने कहा था ना कि तुम मुझे बरबाद कर होगे हैं हाँ मैंने कहा था और कर दिखाने की हिम्मत भी रखता हूँ श्रीमान कनवरलाल तुम देश और समाज तुनों के दुश्मन हो मैं तुम्हे तुम्हें तुम्हारे बिजनस के साथ दफन करतेंगा इस मेंस पर इतनी जोर से हाथ मद्माव कि यह तूट जाए यह मैंने दान दिये हैं यह शराब जिसे पिकर तुम नशे में जूंते हैं रहुं यह कप्ड़ पेंकर तुम चंदा के आगे आगे घुमते हो यहां तक कि यह तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है बोली बाली जंदा पर अपनी भादुरी का जुटा सिक्का जमाने के लिए शेर के मुँमें हाथ मट डालो पहले कनुवरार की बढ़ावरी करो फिर बात करना तुम जैसों की तरफ मुणकर देखने का वक्त ही कहा है सुरश प्रकाश के पास तुम मेरा मुकाबला करने के काबिल ही नहीं तो फिर देख लेते हैं सुरज प्रकाश के जीत किसकी होती है तुमारे जुटे अधिकारों की जिनके पीछे कोई संसकार नहीं या मेरी इंसानियत की जिसके पीछे कोई भीड नहीं तुम जैसे जुगनु की जो रातों को टिम टिमाता फिरता है या कनवर लाल की जो आस्मां का चमकता सितारा है चैलेंज चैलेंज मुख्य मंत्री श्री सिंग ने अपने मंत्री मंडल में विस्तार करते हुए युआ एमेले श्री सूरज प्रकाश को सम्मिलिक कर लिया है जनता ने मंत्री श्री सूरज प्रकाश का जोरदार अभिनन्दन किया लडिज एंड जेंचलमेंग एहसान हमारे दिल पे तुम्हारा है साथियो ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है साथियो नई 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 इसकिया जरुट नहीं एश कीजिए आप लोग ने हमारे लिए बहुत कुछ किया, हमें एलेक्शन जितवाया, हमें मंत्री बनवाया, आप लोग हमारा ऐसा साथ दे रहे हैं, जैसे नया का माची, हम भी आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, यह मैं समझे से यह सिर्फ एलेक्शन का वाद आया, क्यों वकिल सहब, आप क्यों ऐसे उदास खड़े हैं, छोड़िया सर, अब हमारा हाल सुनने की फुर्सत ही कहा है आपके पास, कैसी बातें कर रहे हैं, आप तो हमारे खासुम खास हैं, बस एक बार कनवर लाल को जेल की सलाहों के पिछे पहुचा दीजे, उस दिन से आप की दिन फिर उसकी फिकर आप क्यों करते हैं सर, मैंने गवाहों और सुबूतों का ऐसा जाल बुना है कि कनवर लाल के फरिष्टे भी उससे नहीं बस सकते, तो फिर खुदीता कर लीजे न, किस आदालत में चज़ बनकर बैटना है, कहिए रामलाज जी, सरकार, बार बार आपको कष्ट देता हूँ, मुझे बड़ी शरम आती है, बड़ी बेटी की शादी तो आपके आशिरवाद से हो गई है, अब छोटी की भी पकी कर दी है, लेकिन, सलीम, सर, रामनाज जी को पचास अधार उपय दे दो, ये सर, जाए रामनाज जी, अपनी बेटी की शादी धुम धाम से क भगवान आपका भंडार सदा भरा रखे, धन्यवाद, आप लोग अना थले काम शुरू कर दे है, मैंने सारा इंतिजाम कर दिया, धन्यवाद, सर, ये कोडियों के होस्पिटल का चेक है, इसमें कितना एमान भर दूँ, दो लाख रुपया, दो लाख रुपया, इतना पै ये दौलत, जो हमने समाज और कानून को अपना दुश्मन बना कर कमाई है, किसी के तो काम आए, किसी एक दिल से हमारे लिए दुआ निकलेगी, तो हम समझेंगे, ये दौलत हमारे काम आई है, ये चेक आज ही भीजवाद देना, ये सिर, हलो, हाँ बोलो जगन, माल पहुंच गया, सारे चेक नाकों भी पूलीस लगे विए, जगन, माल हर हालत में पहुंचना चाहिए, लेकिन सर, बहुत मुश्किन लग रहा है, जो मैं कहता हूँ, वो करो, रस्टाइब टेक केर, ओके सार, प्योजाद झाल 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 कि अप है कि अचिया चुंग लुड़ा ध्रिया गांगा जुन का डेंडा नीचे करो तो गरिब के सरपे बरसाते हो हमारी मांगे तहीं है होन नहीं 50 जुर्माना स्षुद में बस्ती नहीं 50 गंटी नहीं अब घंटी नहीं weighed लगश कि दिंषब भाग़े जा रहे हमारे पेट के दुशबन आरहında हैं देखिए ना हमें सरकार तक जाने दीजिए पेट्रोल कितना महिंदा हो गया तुम्गो तब पाश रुबेगा जाता है हे ललूराम सही नाम रखा है तुम्हारे माबापने इनके सामने रोने से क्या होगा चलो आटियो साथ के पास चलते हैं ये पथ्था दिल क्या जाने गरीबों के पेट के आप अरी लग्जो ऐसा मत बोख साथ कितने अच्छे हैं आप ही बताईए हम हमारी मांगे लेकर सरकार अजला के पास जाएं गवर्मेंंट के बाद जाएं मन्तरी साथ आप एंचा आट जाएं कहां जाएं ना रख में जो जड़ा इड़ेस तो बता दो क्क एओ up अगना यळूय हाँ шеही… जसा था यूय हाँ जसा थाँ हुआ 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 है नकनवरलाल नकनवरलाल हुआ जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल एह तुकनवरलाल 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 है तुकनवरलाल तुकनवरलाल हो तुकनवरलाल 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 तुकनवरल तुकनवरल जहाँ जहाँ भी जाता हूँ जीत के मैंना आता हूँ जहाँ जहाँ भी जाता हूँ जाकर ख्यला गरता हूँ तूपा से क दत राटा हूँ साया जो झू सके तुमारा किसनी है ये मजाल साया चोचू सबी तुम्हारा किसी है मचाला तुकन वरला, तुकन वरला नकन वरलाल हो, नकन वरला मुझन वरला हाकिम हो या मुनसिफ हो, सबसे ऐसा नाता है पास हमारे आते हुए खत्रा भी खबराता है जाता है सको नजराना सब्गे माला माल तुम कनवरलाल, तुम कनवरलाल मैं कनवरलाल हूँ, मैं कनवरलाल जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल नकनवरलाल, तुम कनवरलाल है, तुम कनवरलाल कनवरलाल मैं कनवरलाल हमारे chances मुझे बहुत कम नजर आते है सर हमें seriously कुछ सोचना चाहिए सोचना आपका काम है वकील साब you are paid for it I know, I know sir projector lights off sir, ये mister चतुर सेन है public prosecutor yes sir I see sir, ये पिछले 30 साल से PP का watchman है शकल से वफादार लगता है अपने काम का नहीं sir, इनका नाम नंदराम है PP के assistant come secretary है सालों का तजरुआ इनके पीछे है लेकिन अकल से पैदल PP साब इनने सिर्फ कोट की तारीख रुतागी रखते है ये भी बेकार है ये सीधी साधी औरत कौन है संध्या देवी PP के assistant है sir very intelligent lady PP साब इन पर बहुत भरोसा करते है दुनिया में आगे पीछे कोई नहीं सिर्फ एक छोटा सा बेटा है सलिम sir, ये मोरा अपने काम का है मुझे इसके बारे में सब जान करी चाहिए get it quick, right sir कर दो संध्या ये फाइल जरह संभाल के रखना किस केस की फाइल है sir कर्णमरलाल वाले केस की देखो संध्या, मेरा आज एक बड़ा important case है इसलिए इस फाइल को तुम ध्यान से रखना इसमें कर्णमरलाल के खिलाफ सारे गवाओं और सुबूतों की details है अगर इसमें से एक भी पेपर इदर से उदर हो गया तो कर्णमरलाल कानून की गिरफ से निकल जाएगा और मेरे हाद से मेरा प्रमोशन निकल जाएगा संध्या, तुम फाइल से रिंच करो, मैं चेम्बर से उकरा तू की sir मौनीं कुमार अभी ट्रांसफर हुआ यह शहर में अब यह भी ट्रांसफर हुआ है शहर में बुद्ध, लुक्ट, संध्या जी आपके साथ काम करती है हाँ, क्यों आप उन्य जानते है जे हाँ, हम लोग अनातले में एक साथ थे मैं उनसे मिलना चाहता हूं, सर ओ, कम, कम विद में लुक, शीज दिया संध्या ओकी, बेस्ट आफ लाक संध्या जी, ये कनवरलाल केस की फाइल है? जी हाँ, क्यों? मुझे कुछ पॉइंट्स नोट करने है लेकिन ये फाइल मैं आपको नहीं दे सकती और पीपे साब बड़े साखताद में है अरे, अभी उन्हों नहीं मुझे आपके पास भेजा है आप बेकार में परिशान हो रही है वैसे भी, मैं यहाँ खड़े खड़े ये फाइल देख लूँगा और आप फिकर ना करें मैं वही इंस्पेक्टर हूँ जिसने कनवरलाल को गिरफतार किया Don't you worry ये ली जी Thank you कैफूल हाँ Okay Sandhya हाँ Sir, Sir, वो पुलीस ओफिसर गाइब हो गया कौन सा पुलीस ओफिसर? ओ, वो तुमारा भाई भाई? Sir, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है आप ही ने तो उसे तन्वरलाल की फाइल से पॉइंट्स नोट कने के लिए बेजाता न पहले? पहले बेजाता? हाँ Sir, आप ही ने तो इशारा किया था ना? क्या बखे जा रही हो तुम? कहीं तुम ने उसे फाइल तुम नहीं दे थी? नहीं Sir, वो उसने कहा कि वो यही पर देखकर वापस कर देगा लेकिन अच्छाना को भाग गया मैंने सारा कोट चान मारा लेकिन उसका कहीं बता नहीं यू इसर्पांसिबल गर्ण मैं अभी अभी हलो, S.I.A.N.E.L. स्विकिंग आप क्या को अरुन कुमार नापका इस्पेक्टर है? नो Sir, अरुन कुमार नापका कोई इस्पेक्टर हमारे या नहीं है I'm sorry Sir अरुन कुमार ने आपको उस फाइल के लिए बताईए, सच सच बताईए कितने पैसे लेकर आपने वो फाइल बेची कितने पैसे दिये Mr. कनमर लाल ने आपको उस फाइल के लिए Speak up नहीं से मैंने कोई पैसा नहीं लिया, मैं कुछ नहीं जानती कितने शर्म की बाते संधिया देवी कि एक वकीर आप अदालत को ठोका दे रहीं अगर वो सारी बारदात आप खुद बता दें तो अदालत का खीमती वक्त भी बचेगा सचा है तो यह है सर कि वो फाइल मैंने उसे सब इंस्पेक्टर को दी थी, जिसे आप ही ने बेजा था ओफो, फिर वही बखवास कर रही हैं आप Mr. Canverlal अगर उस गुमशुदा फाइल से किसी को फाइदा हो सकता है तो वो आप हैं, सिर्फ आप इसलिए उस फाइल को खायब करने की साधिश सिर्फ आप कर सकते हैं बताएए, कहा है वो फाइल Mr. Public Prosecutor, क्या बता सकते हैं कि हिटलर की दाई टांग छोड़ी थी, या बाईं वाट नॉंसेंस आर यू टॉकिंग Then you talk sense Mr. Public Prosecutor जो फाइल आपके कब्जे में है आप उसके बारे में मुझसे पूछ रहे हैं अगर मैं मुर्फता की बात कर रहा हूँ तो आप महा मुर्फता की बात कर रहे हैं तब इससे बात कीजिए Mr. कन्मरलाल This is high court मैंने कब कहा कि ये tennis court है Order, order वैसे Public Prosecutor साभ किस बिना पर आप ये कह सकते हैं कि वो जुर्म इस शरीफ और दे किया है जिसका इल्जाम आप इस पर लगा रहे है मुल्दीम के चेहरे पर उसका जुर्म छलगता है उसकी घबरहाट उसकी कपकुपाट गभाई देती है ये बताइए Mr. कन्मरलाल कितना पैसे दिया आपने संधिया देवी को लगता है अब आपको सच बताना ही पड़ेगा लेकिन वो पैसे मैंने संधिया देवी को नहीं आपको दिय थे जी मुझे अब आप अपने चेहरे पर घबराड देखिए आपके पैर कपकपा रहे हैं इसका मतलब ये भी निकाला जा सकता है कि ये जुर्म आपने किया है Your Honor मेरी समझ में तो ये बात नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है हम किस केस पर बहस कर रहे हैं Mr. कन्वरलाल जिनका ट्रक तथा कथित समगलिंग का सामान ले जाते हुए पकड़ा गया था या फिर वो गुमशुदा फाइल जो जूनियर पॉब्लिक प्रोसेक्यूटर के हाथों गुम हो गए थी मेरे काविल वकील Mr. पॉब्लिक प्रोसेक्यूटर इस केस को उलजाकर अदालत का वक्त बरबाद करना चाहते हैं उनकी खुबसूरती से बनाई गई कहानी ये कहना चाहती है कि वो फाइल जो सरकारी तहवील में थी I mean सरकार की पॉजेशन में थी गायब हो गई है ठीक है हो गई हो गई लेकिन यूर उनर इससे मेरे क्लाइंट मिस्टर कनवरलाल का क्या तालुक हो सकता है हकीकत यह है यूर उनर के कुछ पॉलिटिकल फॉर्सेज मिस्टर पबलिक प्रोसेक्यूटर और उनकी सायक संध्या देवी से मिलकर मेरे क्लाइंट मिस्टर कनवरलाल के चरित्र पर कीचड उठालने की कोशिश कर रहे है संथिया जी इस से पहले आप ने मिस्टर कनवरलाल को कभी देखा है नहीं वर किसी ने रिश्वत देकर आप से वह ऐपािल हासिल की है नहीं! मैं नहीं जानती कि वो फाइल ले जाने वाला कॉंसा? मैं तो सिर्व इतना ही जानती हूँ कि मुझे दोखा दिया गया इसके इलावा में और कुछ नहीं जानती, मैं कुछ नहीं जानती सर, सर मानते हैं न आप इस उतनलाल के दिमाग को पूरी अदालक को हिला कर रख दिया ऐसा कौन सा तीर मार लिया है आपने वकिल साहब यह क्या हो रहा है सर, कमाले भाई आप कहां धरे, देखा नहीं कोट में कैसे शेर की तरह धाल रहा था, अपने सवालों की बहुचार से मेरे सब के मुखन कर दिया सुरज प्रकाश की चाले, धरी की धरी रह गई क्योंके फाइल हमारे पास पहले ही पहुच चुकी थी, अपने सब सेरा मत मां दिया वकिल साहब अंदे के हाथ बटेर लगी, बोला रोज शोरवे से खाता हूँ हसो मत, हसो मत, मैंने तुम लोगों को बचाया है, परना वो हतकडिया जो संधिया देवी को लगी है, वो तुम्हारे लिए आई थी क्या, संधिया गिरफतार हो गई? हाँ सर, वो तो कबसे जेल में पहुच गई होगी? हाँ सब्सक्राइब होगी, बैटे, यहां के लिए बैठे, किसका इंतजर कर रहा है? ममी का, पेटे, आपकी ममी एक जरुरी काम से बाहर देए, कल तक आ जाएंगे, और आपकी ममी ने कहा है, कि तब तक राजु बैटा हमारे साथ रहेगा, हम आपको बहुत सारी आइसक्रिम खिलाएंगे, भेर सारे खिलोने देंगे, आपके पास सिद्धे पैसे है अंकल, हा ममी के कौन है, हम उनके सेकरेटरी है, जगन, सार, पेटे, अंकल के सार जगत गाड़ी में गठो, हम अभी आते है, चला, सलीम, सार, वकेल साब से क्याना, संध्या की जमानत कल तक हो जानी चाहिए, ओके सर, मेरे राजू कहा है, शास्ती जी, पेटी, अनाथ हाला से फोन आया था कि सब ठीक है, मुझे लगता है, वो अपनी शीचर के साथ चलागया होगा, तुम्हारी जमानत की ख़बर नहीं होगी, लेकिन मेरे जमानत किस ने करवा है, कह नहीं सकता बेटी, आपके अलवा और आपके पास, ताटा, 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 चलो संध्या अच्छा ममी मानने मंत्री महत है पिराजी, आज कोई नया लच देने आये हैं? हम यहाँ तुमसे उलजने नहीं आये हैं, और नहीं हमारे परस बैठने के लिए वक्त है वो तुम मेरी शराफत में मुझे मजबूर कर दिया जो तुम्हें बैठने के लिए पूछा परना तुम्हारी सूरत देखकर ही मुझे उल्टी आ रही है तो अपना हाजमा दुरुस्त कर लो और हमें सिर्फ यह जवाब तो कि तुम कनवर के साथ क्यों जामिली हो हमसे बदला लेना चाहती हो या फिर उसकी दौलत पर हाथ साफ करना चाहती हो क्या रिष्टा है तुम्हारा उसके साथ जहीं बदले की बात तो मैं तुम्हें उसके काबिल नहीं समझती है और अगर पैसे का लानच होता ना तो उससे दिन तुम्हारी बात मांगने थी तुम क्या समझती है हम तुम्हारा विश्वास कर लेंगे अगर तुम्हारी नियत ऐसी नहीं थी से खेटी रहे हैं, लेकिन अपमा नहीं सा जा सकता, लोग कीचल उचा रहे हैं, जो अप्राज मैंने नहीं किया, उसका जिम्मेतार मुझे धेला रहे हैं, मैंने कोई अप्राज नहीं किया, नहीं किया तुम्हारे ये मगरमच्छ जैसे आशू हम पर कोई असर नहीं कर सकते। संध्याद देवी, तुम्हारी ये सिस्कियां तुम्हारी बेगुनाई का सबूत नहीं दे सकते हैं हाँ, जानती हूँ, जानती हूँ मंत्री जी, आशू तो सिर्फ इंसानों पर असर करते हैं तुम जैसे शैतानों पर क्या असर करेंगी, तुम पर तो उस दिन भी असर नहीं हुआ था, जब अपनी प्रेमी काकूं दूसरे मर्द के साथ रात गुजारने बेज रहे थे, तुमसे कौन इंसानित की उमीद रख सकता है। गोली मार उनसानित को, हमारी पोजिशन देखो, आज हम हर हाल में कनवर से बड़े हैं, इस्जत में, शोहरत में, रुत्वे में, यही सब कुछ हम तुम बताने के लिए हैं। कसाई की छूरी चाहि कितनी भी चमकदार धारदार लंबी हो, गर्दन काटने के लिए ही काम आती है। तुम्हारी दालत, शाहरत, रुत्वा, सब कुछ, सब कुछ लोगों की बली चड़ाने के लिए ही काम आएगा। संध्या, भूल जाओ सब को पुरानी बाते, सब कुछ ठीक हो सकता है। हम तुम्हें वो सब कुछ देंगे, इसके तुम्हें सबने में मिकल्पना नहीं की होगी। बस, कोट में सिर्फ इतना कही दो, एक तुमसे डराद धंका कर वो फाइल ले गया। मैं जूट नहीं बोड़ूगी, हमेशा एक ही बात कहूँगी, कि फाइल मेरे ही हाथों से गायब हुई है, मगर नहीं जानते कि कौन ले गया। संध्या, तुम्हारी बेवखूफी हमें मजबूर कर रही है कि हम तुम्हारे हाथों में भीट का कटोरा देगी। जानती हो, इसकी बात क्या होगा। जो काम तुमने हमारी तरक्की के लिए नहीं किया, वो अपने पेट के लिए करती पिरूगी। ना जाने कितनों के बिस्तर करम करने पड़ेंगे। अकर किसी दिन इतना हार गई तो? तो आत्मात्या कर लोगी। अपना मकसद पूरा करने से पहले नहीं मरोगी। इतनी बखवास इसलिए कर रही है कि वो गुंडा कनवर तेरा हिमायती है। लेकिन ये मत भूँ। कटी पतंग भले कितने ही उची प्यूड़ पर क्यों ना ठक जाया। ज्यादा देर हवा में नहीं ठैर सकते। उसे नीची आना ही पड़ेगा। और वो भी चिल्वी, चिल्वी होकर। तुम उची कटी पतंग समझ कर यहां आया। लेकिन तुम ये भी जानते हो कि मैं एक अटल औरत हूं जिसे तुम जैसा शैता नहीं दिगा सकता। इस समझते हुए मानंगी मंत्री महते, इससे पहले कि मैं यहां से आपको दख्या मार कर निकार दू। आप अपनी मनुश सूरक लेकर यहां से चले जाएए। कहुत। संध्यात, तुम मेरे जीवन की प्रेल ना हो, वरना मेरे जीवन में रखाई क्या है, कुछ नहीं। सूरेच, एक तुम इतने निराश हो, और उपर से पढ़ाई छोड़ रहे हो। कुछ ही दिनों की तो बात है, तुम वाकिल बैंग जाओगे। कुछ है। कुछ है। सुरेच प्रकाश के जीवन का मकसद दो सत्ता में प्रवेश करना है। है। वो करके ही रहेगा। वो करत्ता है। NEŞE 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 प्यार एक नशा, दोस्ती एक नशा, जिन्दगी एक नशा नशा जिन्दगी एक नशा, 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 जिन्दगी एक लुट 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 Neşer, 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 neşer! Altyazı M.K. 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 जाये! Excuse me, sir. कुटा! आपनो इडियेट! कुटा नहीं! पपी! ने, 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 पपी साहब! आई जी साहब का! कुटा साहब! रुकी! जारी रुकी! रुकी, प्लीज, प्लीज, मरी मदर कीची, प्लीज! संध्या, तुम? कहो कैसे आना हो? हमारे बेटी को पे उठा लेगा है, सुरेच! मैं जाने उस मासुम को कहा छुपा रखा है? हमारा बेटा, सुरेच! क्या पकवास कर रही होगा? सबन बंद रखो! तुम चाहो तो उसे बचा सकते हो! इस वक्त तुम्हारे जिवा मेरा कोई नहीं है! मैं तुम्हारे पाओं परती हूँ! तुम जैसे औरत का सडकों पर रोते पीटते दोड़ना अच्छा नहीं लगता! यह तो औरत जात की तौहिन होगी देगी! बगवान के लिए अपना बेटा नहीं सही! एक मासुम समझ कर तो उस पर दरस्काओ! वो बेचार अपने हाथों से खाना भी नहीं कह सकता! फूख के मारे बिल पिला रहा होगा मेरा बच्चा! अपनी पत्नी नहीं सही! एक में सहरा औरत समझ कर तो मैरी मज़र की लिए! कौन हो गो? क्या हंगामा मचा रखा है? तुखिया है बेचारी, किसी ने इसकी बेटे को उठा लिया है! देवी जी आप मंत्री जी का समय क्यों बरबाद कर रही है? सर यह हमारा काम है हम देख लेंगे, आप गाड़ी में पेशिए! जयरादी! कर लेख बेखिया है! कर देखिया है! कर देखिया है! तुअ ludzi! ।ू खिर्फिया है! पुछ शूओ किला बंगलता हुए एदिता हुआ हगक हुआ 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 लोगा वाचिरू, वोटू लोगा, बुटू हलो, हलो, कोई है? हलो, मैं संधिया हो रही है संधिया? क्या बादा संधिया? तुम बहुत परिशान लग रही हूँ बोलो संधिया कनवरलाल जी जवाब दो मिरे राचु को वो टाचारी जणार तर उठा ले गया है सो नाक रुपे माग रहा है कहां दिलाऊंगी मैं इतने रुपे हाँ प्लीज, मिरे राचु को बचा लीजी मिरे राचु के बिना जिन्दा नहीं रह सकती बग्वान के लिए मेरे राचु को बचा लीजी शान्त हो जाओ संधिया कनवरलाल के होते हुए तुमारे बीटे को कुछ नहीं होगा अब ये बताओ उस बदमाश ने रुपे का मंगाए है कुछ नहीं बताया उसने कहा वो आधिराथ को पून करेगा लगता है उसी का फोन है पून उठो हलो टांग टांग टाइम, वक्त, समय, खत्म हो गया है उसी का फोन है हलो जॉन जॉनी जनर्दन कौन है बेश बीच मिडल दरमियान में टबक पना कनवरलाल नाम है मेरा क्यों बेश सारे बदन में पहुंचाला गया फोन ठीक से पकड़ चुए फुद बिल से निकल कर आजा अगर खोट के निकाला तो बुरा हाल करूंगा मैं ऐसी जगा पर हूँ जहां कनवरलाल भी नहीं पहुंच सकता एक बात कांग करकर सुन ले कुट्टे अगर बच्चे को कुछ हो गया ना तो तेरे खानदान को कोई नाम लेवा नहीं होगा हलो पायर ब्रिगेड क्या आप बता सकते हैं कि अभी अभी शहर के किस हिस्से में आग लगी है जनकपुरी में जनकपुरी थेंक्यू क्या हो मेर बच्चिकव धेरज रखो संध्या कर सूरज निकलने से पहले तुम्हारा बेटा तुम्हारी गोद में होगा चलो तो आग इस जनकपुरी में लगी है इसका मतलब है वो चुआ यहीं कहीं चुपा है अब पता लगाना है कि इस इलाके में फोन किस-किस के पास है यह इलाका तो जोपर पट्टी है सर फोन होना बहुत मुश्किल है लेकिन सर वहां एक बदनाम होटल चंदना है वहां फोन जरूर होगा होटल चंदना इस होटल के मालिक का है कहिए सर मैं आपकी क्या खिद्मत कर सकता हूं मैं आदे गंडे सी होटल का फोन ट्राय कर रहा था लगता ही नहीं है लगता आपका फोन बहुत बिजी है नो सर आदा गंडा पहले एक कस्टमर ने फोन किया था उसके बाद से तो फोन खाली है वो एक डान शर और एक छोटे बच्चे के सा उपर कान से कमरे में है वह तो बच्चे को लेकर चला गया सिर्फ डान सर ऊपर है किस कमरे में आप चाहते कहा है सर वही जिसके लिए वो यहां आई है यह लो लो अरे ले लो यार लो रूम नुमर फाइब बन सेवन सर्ड रूम है जॉन जॉनी जनार्दन दर्वाजा खोलो मनी पैसा धन मिल गया है पहले यह बताओ सच नहीं नहीं मैं सोच रहा है कि अगर यह घर गरदन पर फिर गई तो यह सर इस जिसम से अलग हो जाएगा क्या सोच रही हो देवी जी गटार चल वा दूं या बताती हो पताती हो घर दाती आ आप यही ठेरी अंदर हम लोग जाते हैं ठेरो उस चुवे से हिसाब मैं खुद करूगा आप यहीं तो फिर रो रहा है शाले पहले भूग के मारे रो रहा था मैंने बियर दी फिर बियर के तो मम्मी के लिए रोने लगा इतना से छोग रहा है और मुझे इतनी तकलीफ ट्रबल कश्च दे रहा है अवे रिजन तो पुझा ठुबड़ा पूड़ा हो तिरा अजब आम अरतिया मुझे माले में कि जब भीड़ी की मौद आती है ना तो नगर शहर सिटी की तरफ भागता चला आता है ए बजलोग इस बजलान निचोड़ो इसको अरक, जूस, रस निकालो अब जाड़िये जूस, रस, अरक किसका निकलता है अभी दिखाता हूँ इच्छ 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 एंस अार! एंस अार! कर दोगने! बन्वार्णाओं। राचू! मेह बेटा! जाओ बेटी, अपनी माँ के पास जाओ। मामी! राच्यो! कहा थे मेरे बेटे? कन्विलाल जी! मेरे बेच्चे की जान बचाकर, आपने मुझे खरीद लिया है। इतना बड़ा एहसान किया है, कि जिन्दगी भर इसका बदला नहीं चुका सकोंगी। कभी मेरे मदद की जरूरत पड़े, तो अपना सभागे समझूगी। सौरी संद्यजी, कन्वरलाल कभी किसी के साहरे नहीं जीता है। पाए! अंकल, एक दिन मैं आपके मदद करूँगा। वादा? वादा! जो पार्टी जनता के अधिकारों की सुरक्षा नहीं कर सकती, उसे सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है। पुलिस की आयोग्यता और मंत्री की लापरवाही, विधान मंडल की अभगात बैठक। मंत्री सूरज परकाश के कड़े विवार के विरुध, विरुधी पार्टियों का संयुक्त विरुध। ये खबरें अखबारों की पूर्टियों में छप रही है। प्रेडियों पर सुनी जा रही है। टीवी पर दिखाई जा रही है। मैंने सोचा था आप एक योगी वर्ति इसलिए आपको मिनिस्टर बना थी। लेकिन आप बिलकुल असफल से धुए। आपकी योगीता की वज़े से विवक्षी पार्टियां मंत्री मंडल का स्तिफा मंग रही है। जब एक बेसारा औरत अपनी लड़के की रहाई के लिए आपके पाउं पकड़ रही थी। उस वक्त तो उसकी मर्दा करने के बजाए आप व्यक्तिकर दुस्मनी दिखाने लगे। क्या यही मौका मिला था छिजोरा बन दिखाने का। जो जन्ता के हितों की चिंता नहीं करता वो मंत्री बद की योग नहीं। जो प्लीस जन्ता के अधिकारों की सुरक्षा नहीं कर सकती। वो जिम्मादा रहना होदों के काविल नहीं। मुख्य मंत्री महोदय, केवल मंत्री मंडल का मुख्या होने के नाते आपको यह कतई अधिकार नहीं कि आप जैसे चाहें बातें करें। आप शायद भूल रहे हैं कि पार्टी के 50% MLA मेरी चीव में पड़े हैं। एक अविश्वास परस्ताव आपकी सहित खराब कर सकता है। मैंने भी उसी राज्यपाल के समक्ष पद और गोपिनयता की शापतली है इसके समक्ष आपने है। हमारे पद जरूर थोड़े अलग-अलग हो सकते हैं। मगर हमारी ताकत में ज्यादा फर्क में है। मुझे मंत्री आपने नहीं। हाई कमांड के आशिरवात ने बनाया है। संभव। बेकिन विडमना है। आज हमनी कुर्सियों पर बैठें। जिन पर वो महान नेता विराजमान होते थे। जो निश्वार जन्ता की सेवा करते थे। कल आप विधान साबा में ओपोजिशन का जवाब देने के लिए तैयार हो जाई है। वरना मैं आपके त्याग-पत्र का इंतजार करूंगा। आप बुड़े हो गए। ऐसे ऐसे छोकरे। हाई कमांड की धौस है थे। मंत्री जी आपने आरोप में का क्या उतर दिया मुख्य मंत्री जी को। अप वो इससे में आपसे त्याग-पत्र की मांग की थी। क्या आप त्याग-पत्र देंगे। क्या आप उस परिष्टे का नाम बता सकते हैं जिसने उस औरत की बच्चे को बचाया। देखिए मैं मुख्य मंत्री महोदे की कुशलता जानने के लिए आया था। कल वो सूखा पीड़ीते लाखों का दौरा करने के लिए गए थे। जहां वो फूर पोईजनी के शिकार हो गए है। अच्छा, जारामची की। आखिर आप चाहती क्या है। अगर आप ये समझती हैं कि कनवर के साथ मिलकर आप हमें नीचा दिखा देंगी। तो ये आपकी भूल है। हम सूरज हैं। हमें चमकने से कोई नहीं रोक सकता। हम दुनिया पर चमक करी रहेंगे। तुम चाहे कितने भी ताकतवर हो जाओ। तुम्हारी पुलीस, तुम्हारी सरकार, कनवर लाल को हिला भी नहीं सकती। वो चटान की तरह अटल है। तुम्हारी तो उसके सामने बहुत छोटे अग्मियों। हम जानते हैं संध्या। क्योंकि आप हमें पा नहीं सकें। इसलिए चलन में ऐसी गटिया हरकतें करती भिरती है। मचली चाल में तडपती है। चाल से निकल कर नहीं सूरत साब। और गंदे खेल तो हमेशा आप लोग खिला करते हैं। क्योंकि डर हमेशा आप लोगों को लगा रहता है। कि अगर सिर्फ दो में ने साथ छोड़ दिया। तो सारे मिनिस्ट्री हाथ से निकल जाएगी। मैनिस्टर तो एक बिखारी भी बन सकता है। अगर उसे वोट मिल जाएं। लेकिन अगर आपके मिनिस्ट्री चली गई तो आपको कोई भीक भी नहीं देगा। सच मुछ तुम राजनीती के लिए सही आदमी हो। लेकिन अपने बेटे और अपने जिंदगी पर तुम्हारा मनुसाया कभी नहीं पढ़ने दूगे। सूरच और संध्या का मिलन कभी हो ही नहीं सकता। जब जब संध्या आएगी सूरच को अपना मूठ छुपाना ही पड़ेगा। मेरी देहलीज पर तुम्हारे कदम, मेरी शांती को भंग करने वाले तूफान की तरफ इशारा करते हैं जो थम चुका है। तुम्हारा इस घर में अपने कदम नहीं रखना। केवल बकबकाने से भागे नहीं बदला करता संध्या। विनाश काले विपरीत बुध्धी तुर भाग क्या। अब तो हम तुम्हारे लिए प्तार्थना में नहीं कर सकते हैं। मम्मी, मम्मी, यह अंकल कौन है। यह अंकल नहीं मंतरी जी पेट। यह गन गोना। यह अंकल नहीं मंतरी साहिब है। बिलकुल है जी और आपकी प्रतिक्षा भी कर रहा है। क्यों शाम परशाद जी। सत्यवतन नापशाद जी। वो आ गए। नमशकार साहिब, नमशकार। पाई लागू सरकार। सुखी रहो, सुखी रहो। कैसा चला है बालक। सब ठीक है साहिब, कहिए कैसे आत किया। बहुत दिनों से नजर थी तुम पर। सोचा कुछ कर ही डाले तुम्हारे लिए। जानते हो राजनीती क्या है। और कितनी ताखवत है इसमें। जी सरकार, लोग कहते हैं कि इंसान तस उंगलियों में चक्र लेके पैदा हो। या फिर नेता बन जाए, दोना ही तरह राज करेगा। बस वही राजगदी हम तुम्हें सौपना चाहते हैं। सोच रहें अपनी पार्टी के सेवा संका तुम्हें पैसिजेंट बनवा दें। मगर हमें ये मालूम ही नहीं कि तुम कितने पॉपुलर हो। और जनता में तुम्हारी क्या इमेज हैं। सहेब मैं बहुत मशूर हूँ। हर पेपर में मेरा नाम चपता है। बालक। राजनीती में अगर कुछ अच्छा इस्थान बनाना चाहते हो। तो जनता पर जादू चलाने के लिए कुछ चमतकार करने पड़ेंगे। सरकार केवल आपका अशिरवाज चाहिए। फिर देखिए जंगा का चमतकार। पिछले दिनों अख़बारों में खबर छपी थे। पब्लिक प्रोसीक्यूटर की जूनियर क्या नाम है उसका। संध्या। उसका बच्चा अगवा हो गया। और हम पर यह आरोप लगाया गया था कि हमने कोई एक्शन नहीं लिया। यहां था कि पुलिस ने भी उस औरत का साथ दें दिया। और एक आजनभी फरिष्टा उस बच्चे को वापिस ले आया। अब अपोजिशन वाले हमसे यह कहकर त्याक पत्र की मांग कर रहे हैं कि हमने बड़ी ही कठोड़ता का पर्चे दिया। पढ़ा था तुम्हें। सरकार पढ़ा तो था। उससे आपकी बड़ी बद्नामी हुई थी। और वह अंजान फरिष्टा और कोई नहीं। कनवरला जो अपनी चाल में काम्याग हो गया। हम अब उससे ऐसा सबख सिखाना चाहते हैं जिससे कि वह काम उठे है। और अंदा इस बाद का ख्याल लखे कि सूरच परकाश को छूते ही वह जलकर राख हो जाएगा। इसलिए अब उसे उसी की तरह का जटका देना आती आवश्यक में। मुझे क्या करना होगा सर। उसके तमाम अड़नों को तहस नहस कर दो। सरकार कनवरलाल तो दो नंबर वालों का बेताज बाश्या है। उसके मामले में टांग अलाने का मतलब है खुद अपनी कबर खुद ना। सरकार उसकी पहुच तो मुख्य मंत्री तक है। इसी को कहते हैं एक तीर और दो निशान है। तुम कनवरलाल को बरबाद करो और हम मुख्य मत्री से पुखत लेंगे। तो फिर मेरे लिए क्या हुकम है। मजदूरों और उनके लीडरों को एकठा करो और हरताल शुरू करते हैं। लेकिन साहेब बिना कारण स्ट्राइक कैसे हो सकती है। देखो बालक, कनवरलाल की एक शराब की दुखान चर्च से लगए। और एक परमिट बार मंदिर से दो कदम की दूरी पर है। तुम इस बात पर हंगामा खड़ा कर सकते हैं। इससे हर धर्म के लोगों को असे विधा होती है। उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचती है। धर्मों के ठेकेदार तुम्हारे साथ हो जाएंगे। और उनकी सहायता से तुम कनवर की बरबादी भी कर सकोगे। और हम शांती खायम करके जनता के समक्ष धर्म नर्फेक्ष होने का श्रे भी प्राप्त कर लेंगे। गन्वर लाल, मुलावाद, मुलावाद, गन्वर लाल, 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 मुलावाद, एको भाई, मेरी बात सुनो, यह सब तोल फोर क्यों कर रहे हो, प्रसे के लिए न, मैं तुम्हें पैसे रहता हूँ, यह लो, यह लो, इतने सारे पैसे, लेकिन अपने दोस्तों से कहो, बन कर दे, यह हंगा मा क्यों कर रहे हैं वो लो सारी बर्बादी मैंने अपनी आखों से देख लिए, समराट अशोग ने कालिंगा के मैदान में, जब सिपाईयों की लाशे देखी, तो उनका मन पश्चा ताप से भराया था, लेकिन कन्वरलाल के मन में, बतले का तुफान उठा है, मेरे खिलाब उटने वाले हाथ, किसी के इशारे पर उठे हैं, उस इशारा करने वाले का सर, धड़ से अलग करने का वक्त आ गया है, जगान, जिन हातों ने मेरी बर्बादी के लिए इशारा किया है, उन्हें उनके कांद उसे अलग करना पड़ेगा, गोएड, देखो भाई, तुमने जो पैसे लिये थे न, वो मेरे पास ही है, तुम अगर चाओ तो ने ले जाओ, हाँ, ले जाओ इने, जाओ, इसके शहीद होने का लाब उठाईए, वकील साहब, ये मौका हाथ से न जाने देजी, जगन को सजा होनी ही चाहिए, सजा तो होई जाएगी सर, लेकिन ऐसे गवा होने चाहिए, जिन्नोंने जंगा की हत्या होते हुए, अपनी आँखों चे देखाओ, और अदालत में जाके जोरदार गवाही दे सेके, अरा तो हम किस मरेश की दवा हैं, क्यो ना परसाद जी, सत्यवतन शाम परसाद जी, कि गवाई है, वो निर्दोशी होगा, क्यों शाम परसाद जी, सत्यवतन शाम परसाद जी, हाँ, परन्तों पीपी साब भूल गए है, कि इन्हें धोबन के बलतकार वाले केसे हमने वजाया था, और हमारी गवाई से ही साबित हुआ था, कि पीपी साब ताला पर सिर्फ मच सिलीका शिकार करने गए थे, किसी भी हाल में वकिल साब जगन इस केस में बच जाना चीए, सर बहुत बहुत मुश्किल नजर आ रहा है, वो बेकुफ रंगे हाथों पकड़ा गया सर, अपने क्लाइन को बेगुना थाबित करना ही, वकिल की काबलियत साबित करता है, हाँ स सर, लेकिन आप समझते क्यों नहीं है, सारे हालात हमारे खलाफ है, उन लोगों ने दो ऐसे गवा पगड़ लिये हैं, वो बाते करना है, शुरू करते हैं, तो घंटों मजमा लगा रहे हैं, सर, नेता है, जूट इतने विश्वास से बोलते हैं, कि बुर्दे को भी कातल सा रांका नहीं होगा, वो कनवरलाल का आत्मी है, मैं पैसा पानी की तरह बहा दूँगा, जमीन आसमोन एक कर दूँगा हलो, संध्या स्पीकी, संध्या, मैं कनवरलाल बोल रहा हूँ, आप, मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है, क्या बात क्या है, कहने उनकी सारी किताबे उलट पुलट कर डालो संध्या, लेकिन जगन को इस केस में सजा नहीं होनी चाहिए, सर, बेकार में वक्त और पैसा बर जालत करने वाली क्या जीतेगी, सर, कनवरलाल जी, मैं ये केस जरूर लड़ूगी, आप मुझे पर शो दीजे, चगन को आजाद कराना मेरी जिम्मेदारी है, तेंक यू, हम कसम खातर क्याते हैं, जो कुछ कहेंगे, सच कहेंगे, सच के सिवा, कुछ नहीं कहेंगे, क्यों जो खटना हम रतक जंगा के घर में खटी, क्या आप उसे अदालत के सामने बयांग करेंगे, एक एक करके प्लीज, मैं बताता हूँ, ठीक उस दिन साड़े-दस बजे रात को, जच साप, एक अप्रेल के रात को, ठीक साड़े-दस बजे, जब हम जंगा के घर में बैठके, गधों की पैदावार और उनके पालन पोशन के बारे में भाशन करनी की चर्चा कर रहे थे, ठीक उसी समय, जंगा के घर में जगन हाथ में उस तरह लेकर गुसा, और फिर उसने वस तरह खोला, जेव से चमडे का पट्टा निकाला, और लगा वस्तेरे को धार करने, फिर की नदी बेने लगी सरकार, हम तो पत्तों की तरह कपकप आने लगे, डर के मारे हमने आके बद कर ली, और जब आख खोली, तो जंगा स्वरगवासी हो चुका था, ए राम, यूर अनर, इन दोनों मानेनी नागरिकों की गवाई है, ये बास साबित करने के लिए काफी है, कि स्वरगिये जंगा की मौत, जगन के हाथ हुई, इसलिए यूर अनर, मैं अदालत से दर्खास करूँगा, कि अपरादी जगन को सक्से सक्स सदा दी जाए, तेस अल यूर अनर, मैंने सुना है कि आप दोनों बड़े अच्छे प्रवक्ता हैं, भाशन देने में आप दोनों का तो जवाब ही नहीं, अच्छे, अजी महान कहिए, महान, अगर रोक टोक ना हो, तो छे-छे घंटे तक भाशन दे सकते हैं, अभी कुछ दिन पहले, मैं अपनी एक अम अजी ने कहा, कि अगर इस आदमी का मुझे पता चले ना, तो मैं तो उसे सोने की एक मोटी चेन भेट कर दूँ, और अभी-अभी जब आपकी आवाज सुनी ना, तो मैं सोचने लगी, कि शायद वो दूनों आप ही तो नहीं थे, रामपरसाद जी, पता दो, हाँ रामपर अचर ये बताईए, आपने भाशन कितने घंटे तक दिया था? तीन, तीन घंटे दिया भाशन हम दोनों ने, मतलब पूरे छे घंटे? मतलब सुभा तक? हाँ, भोर हो गई थी, सूरज निकलाया था एक अप्रल, गुट फ्राइडे, रात को साड़ी दस बचे आपने तैमू नगर में भाशन दिया, तो फिर ये कैसे मुम्किन है कि उसी समय आप दोनों जंगा के घर पर भी थे? हाँ, एक ही समय पर, दो-दो जगा कैसे हो जगते? तो फिर आपने जंगा के हत्या होते नहीं देखी, ये राणर, अब ये साबित हो गया कि ये गवा जूटे और किराय के है, अब एक बात जाहिर है कि कोई अपने मकसद के लिए मुकदमे को हवा दे रहा है, जरूरी सुबूत और डॉक्टरी सर्टिफिकेट्स मैं अदालत में पेश कर चुकी हूँ, जो मेरे क मिस्टर जगन को बेगुना साबित करने के लिए काफी है, इसलिए मैं अदालत से दरख्वास करती हूँ, कि मिस्टर जगन को बेगुना मानकर उसे बाइज़त वरी किया जाए सुरी संद्या, आई थोड़ी ज़्यादा हो गई, लेकिन इसकी जिम्मेदार तुम हो, क्योंकि तुमने हमारी हार को जीत में बदर डाला, कंगरेजिलेशन थैंकिस सो मच, नहीं बस और मत पीजिये अरे संद्या, ये शराब मेरा कुछ नहीं बिगाड सकती, इस कंबक में तो असर ही नहीं है, क्योंकि इस सीने में जो जौरा मुकी उबलते हैं, वो तो शान्ती नहीं होते, वो तो इस तरह जैसे शिवजी के कंट में विश, ये शराब मेरा कुछ नहीं कर सकती शैतान कही की होटो ही होटो में मुश्कुरा रही है धेगने में कितनी मासुम पर बाप रे बाप अधालत में वो दुआदार भहस कर डाली कि बेचारे पबली प्रोजीक्टर के चेहरे पर हवाईया उटे लगी जानते हो आज से हमारे कनवर एंटरप्राइज के केसिस कॉल आपका आप विश्राम करेंगे हमें खुशी है कि आज तक आप हमारे केसिस लड़ते रहे आज के बाद आप संध्या के जूनियर की हैसे से काम करेंगे और तब तक अपनी राएं नहीं देंगे जब तक वो नमांगे सलेम आज से संध्या हमारी और हमारी कमपनी की वकील है कल का सूरज निकलने से पहले वो पैन जिससे ये लिखे वो सेंडल जो ये पहने वो कपड़े जो इसके बदन की शोबा बढ़ाए और वो घर जिसमें ये रहे सब हमारी तरफ से हमारी कमपनी के शान की मुताबिक दि जितने का तो नतीजा नहीं है आज आप में नहीं प्रेर्णा देख रही हूं है ना कर्रक्ट बिल्कुल कर्रक्ट कर दो कर दो माशूकर काई कर दो है कर दो वो तुम हो, वो तुम हो ए मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो, वो तुम हो एक पथर को आईन जिसने बना दिया वो तुम हो वो तुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टुम-टु है ऐसी कोने हसी नो जो तुम्चे लियो जही नो तुम्चे लियो जो तुम्चे लियो जही नो इन्सा क्या जीवन को भी शिकला सकती हो जी नो तुम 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 अर तुम तुम जिसके दम पर जहाँ जी दिल यह वो तुम हो वो तुम हो वो तुम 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 हो वो तुम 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 हो मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो वो तुम हो माशुकर दुनियों को मार तुम ठोकर बस मेरी राजों होकर मैं और न कुछ भी चाहूं मिल जाओ सब कुछ ठोकर वो तुम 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 शोलक जिसने फूल किया वो तुम हो वो तुम हो मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो वो तुम हो माशुकर तो लाच शरम दोनों ने बेच खाई है खुले आम हाथों में हाथ डाल कर खुमते हैं हाँ सर समाज की नीती और सुधानतों को बिल्कुल भूल चुके हैं मैंने का यह क्या हो रहा है आप तो जानते हैं मैं सत्यवादी हूँ यह सारी चीजे मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है सर मैंने तो कह दिया कि आप संध्या देवी को अपना परसनल लायर बना लीजिये और मुझे आ गया दीजिये वकील सहाब उसके कुकरमों को रोकने के लिए आपका नौकरी छोड़ देने से ही काम नहीं चलेगा उसके लिए आपको हमारा साथ देना होगा उसकी गत्विधियों से पूरी जानकारी करानी होगी क्या बात करते हैं सर अगर कनवरलाल को ये भी पता चल गया कि मैं यहां आया हूं तो वो वो मुझे जान से माज डालेगा सर वकील सहाब आपके लिए एक मंतरी के बंगले से सुरक्ष जगा और क्या हो सकते हैं आपके सुरक्षा की जमेदारी सरकार की है अगर आप कनवर को कानून के हवाले करवाने में मदद करेंगे तो सरकार आपकी भली बात रक्षा करेंगे सर मैं अपनी जान की जोखम उठा कर आपको बता रहा हूं मेरी जिंदगी की सुरक्षा अब आपके हाथ में है कनवरलाल के पास काले धन का ठेर लगा हुआ है कली गोदाम में नाजाज माल इतना सारा भरा गया है सर कि अगर अगर शापा मारा जाए तो रंगे हाथों पकड़ पकड़ सकते हैं सुन रहे हैं आप आपके शासन में अपराधी कैसे आजाद घूम रहे हैं हमारी तरफ क्या ताक रहा है जाए और इसके गोदाम पर जाकर छापा मारी है और अगर जरा सब इस सबूत मिल जाए तो उसे एनसे के अंतरगत कर फतार कर लिजे वेर इस मिस्टर कनवरलाल सर इंकम टेक्स का छापा पड़ गया सर इंकम टेक्स कितना कैश हैं यहां पर सर लगबक पच्छास लाग रुपया जल्दी से बैक में भरक मुझे देदो लगी सर आप डॉंट आर्ग्यो डूए देसे जल्दी करो हरी अपर सब अपनी अपनी जगा पर बैठे रहिए हम इंकम टेक्स डेबार्टमंट से आये हैं मुझे आपके वारेंट, गोदामों पर छापे, सब बेकार, उसका कुछ नहीं बुदार सकी, वो अपने सारा काला धनी करठा करके भाग में गया, उसका हर बार हमारी जान लेनी के लिए है, उसका हर कदम हमारी बदनामी के लिए है, क्यों आ करें सर, कोशिश तो बहुत की, पर कमभ मचली की तरह फिसल जाता है, लेकिन आप खबराएं नहीं सर, इस बार मौका नहीं देंगे, 24 घंटे के अंदर उसका इंसाम हो जाएगा, आप सुने, जब तक कनवरलाल हमारी रास्ते में है, हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, हमें अपनी मंसिल पाने के लिए, उस रास्ते स सूरज प्रकाश, तू मेरे धीरज को हिंसा में बदलने की कोशिश कर रहा है, अपनी मौत को दावत दे रहा है, तूसरों का सीना चीरने की ताकत तो मुझ में बच्पन से ही आ गए थी, लेकिन अपने ही पाले हुए गद्दारों को माफ करने का धीरज, अभी तक नहीं आ सलिम और जगन ना हो, मुझे खुशी है कि वो गद्दार तुम में से नहीं है, कल हलात तुम्हे जुकने पर मजबूर कर सकते हैं, कोई मजबूरी ऐसे हलात पैदा कर सकती है, कि तुम्हारा विश्वास मुझ पर से उड़ जाए, अगर ऐसी नौबत आ जाए, तो गद्द सार, जिस समय आपको ऐसा लगे, आप हमें गोली मार दी जिगा सार, हाँ सार, लेकिन ऐसी बातें मत किये, आपके चेहरे की मायूसी हमसे बरदाश्ट नहीं होती, वो नमा घराम वकील, उत्तम लाल इसका जिम्मेदार है, वो कल सुबा की फ्लाइट से राजदानी जा रहा है, लेकिन उत्तम लाल कल सुबा का सूरज नहीं देखेगा, आपने मतनवर लाल के राज बता कर हमारी और सरकार की मदद की है, आपने सही माने में देश की सेवा की, मगर मंत्री मोहद है, साब, मुझे प्रसंचा की नहीं, मुझे सुरक्षा की जरूरत है, अब तक तो उन लोगों को मेरी गदारी का पता भी चल गया होगा, वो लोग मुझे जान समार ठालेंगे सर मुझे सिक्योरिटी चेस सर प्रशन सा I mean सुरक्षा सर डरवानी कई जरूत नदे वकेल साइब ये लीजे पचास जार रुपेर हवाई जाहस का टिकेट अरे तमने कही खाबर ना थी इसका क्या करूं सर कल आप राजधानी जाएंगे उसके खिलाफ गवा तयार किये जाएंगे हमने हवाय अड़े पर पत्रकारों को बुला रखा है वहाँ आप पत्रकारों को कनवर की गतविधियों के बारे में इस्तारपूर्वक्चानकारी देंगे राजधानी में आपको हाई कमांड का विशेश आथित्ती मिलेगा पंधरा दिन आपकी जिंदगी रंगीन बना दी जाएगा और जब आप लॉट कराएंगे तो इस राज का मुख्याई बदल चुका होगा यानि कि हम मुख्य मंत्री होंगे कनवर लाल जेल की सलाखों के पीछे सल रहा होगा आप क्यों चिंता करते हैं अब तो आप हमारे अंतरा याई मई मंत्री जी मैं सुभा राजधानी जरूर जाऊंगा मगर वो मुझे सुभा तक जिन्दा रहने देगा तब जाऊंगा न वो भी यो रात में मार डालेगा शर आप डरिये हमार वकील साफ एरपोर्ट पहुंचने जग हम आपके साथ ही रहेंगे रूम सर्विस नमस्कार महिला जी एक कमरा नमबर 302 है दो विदेशी लार्ज विस्की और सोड़ा विजवा दिजेगा धन्यवाद मैं आग या लूँगा उतमलाज जी मुझे जरूवी मीटिंग में जाना है मिस्सर पठेल ये सर आप इनकी सुधा कद्यान लखेगा शोर सर आचान नमस्कार ये क्या हो रहा है आप बिल्कुल चिंताओ मत कीजिए आप बैठिए बैठूँ बैठिए हाराम से हाराम से अगर विस्की में जहर मिला दिया होगा तो इसका चैरा देखकर ही मुझे शुभा हो गया है इसे कहिए कि ये ये शराप पीकर दिखाए ये शराप पीो पीो इसे कहिए किने है इसे कहिए ने है आप देखा यही होने वाला था मेरे साथ जल्दी जलो जल्दी चलो पुलीस को बलाओ गवर्मेंट को बलाओ बच्चो मैं कोई तुच्चा मुच्चा वकील नहीं हूं उत्तम लाल हूं उत्तम लाल सबसे उत्तम आले को चुच्चा अई कानुवरक आथ यह कंँवरका कमरे में पहुचगे सर पेटी, अब इस अनाथ अले को चलाना मेरे लिए बहुत ही कठिन हो गया है बड़े आजमियों के बाद चंदा मांगने जाता हूं तो कहते हैं हम भी अनाथों के तरह बिल्कुल निर्धन है हमें जानते हूं शास्त्री जी एक छोटी सी भेट लाई हूं ये पच्छास हजार का चेक आप तो जानते हैं शास्त्री जी इस अनाथ अले ने इस अनाथ संध्या को पाल पूस कर बढ़ा किया मा बाप दोनों का प्यार दिया ये पैसे देते हूं मुझे लग रहा है जैसे मैं अपने बुड़े माबाप की सेवा कर रही हूं लेली जेनाथ बेटी माबाप तब गवरों महसूस करते हैं जब आउलाद पसीना बहा कर इमानदारी से दो पैसे कमा के लाके देती हैं गलत देंग से कमाय हूई दौलत मनुष के लिए छ्षाप बन जाती है फिर भी अगर तेरी आत्मा कहती है कि ये तेरी मेनत की कमाई है तो ला दे दे बेटी संधिया एक दिन तूने ही कहा था कि पेशा केवल पेट पालने के लिए नहीं होना चाहिए उसके लिए को मर्यादा भी चाहिए बगगर आज तू क्या कर रही है किन का साथ दे रही है खाला कोड पैन के अदालटों में फेश-दार बाते करके किन का साथ दे रही है तू जो हमारे नेताओं के कातलों को बाठी के भंदेते बचाने के कोशिश बदल कर रहे थे हुँंका एसी क्या व! çıkarit शाद्रीजी की सीधे से सवाल का में जवाब नहीं दे सकी कि क्या एप ऐसा मैंनी इमान्दारी से कमाया है आपके इतने आयसान है मुझपर मैं हर हालत में आपके साथ हूँ लेकिन मैं उन लोगों में से भी नहीं हूँ जो आपकी दौलत और ताकत की वज़े से आपके सामने तो खामुश रहते हैं लेकिन आपके पीछ के पीछे बुरा बोलने से नहीं रुपते प्लीज छोड़ दीजे ये सब पदल डाले खुद को ताकि लोगों की मुँपर ताले लग जाएं संधिया कानून तुमने किताबों में पड़ा है और मैंने जिन्दगी के सबक के जरी जाना है अब यही मेरी जिन्दगी का रास्ता पर वही और वही लोग मेरे साथ चल सकते हैं जो लोहार की भट्टी में तपते हुए लोई की तरह हों और जिंदिगी के हतोड़ी की हर चोट को सह सके हैं अगर तुम में इतना धिरज नहो तो अपनी मर्जी से जब चाहो मेरा साथ छोड़ सकती हो कौन पत्थर दिल होगा जो आपका साथ छोड़ सकेगा लेकिन समाज आप जैसे देवता को शैतान कहता है समाज के उन देवताओं के चेहरे से जरा नकाब तो हटाओ वहाँ शैतान शैतान नजर आएंगे काश तुमने भूग का शिकार मेरे घरीब बाप की मौत दिखे होता है मेरी बीमार मा का रातों को जागना और तड़पना दिखा होता मा की मौत पर उसकी चीता की लगड़ें के लिए समाज के ठेकेदारों के आगे गिड़गराना दिखा होता अगर दस साल का मासुम कनवरलाल अपनी मा की लाश को अपने कमज़र हाथों से सम्शान तक हीच कर ना ले गया आता तो उसे चील और कुवे खा गए होते हैं ये सब कुछ मैंने साहा है मैं जानता हूँ जिन्दगी क्या है अतीद की करवाहत को भूल कर अपने आपको बदला जा सकता है और अगर आप ना बदले तो समाज कनवरलाल जैसे देवता को सदा शैतान ही कहता रहेगा यहां देवता कौन है कौन यहां शैतान देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान यहां देवता कौन है कौन यहां शैतान देवता और शैतान का संगं होता है हर इंसान कोई किसी भी दिशा में रहे सूरज पूरब से निकलेगा इंसानी फित्रत भी अटल है कौन है जो इसे बदलेगा कोई किसी भी दिशा में रहे सूरज पूरब से निकलेगा इंसानी फित्रत भी अटल है कौन है जो इसे बदलेगा किसे भला किसे बुरा कहोगी भला बुरा हर इंसान यहां देवता कौन है कौन यहां शेतान देवता और शेतान का संगम होता है हर इंसान होता है हर इंसान देवता और शेतान होता है हर इंसान जिसमें जितनी अच्छाई होती है उतनी बुराई पाप और पुन मिलाकर ही दुनिया पुद्रत ने बनाई मेरा जमीर है मेरे अदालत पहचाने हर इंसान यहां देवता कौन है कौन यहां शेतान कि देवता और शेतान होता है हर इंसान होता है हर इंसान कि मंत्री सूरज प्रकाष की सुरक्षा प्राप्त होते हुए भी वकील उत्तमलाल की मृत्य हो गई परंतु मंत्री महोदय ने अपनी आयोगिता से शर्मिंदा होकर भी त्याग पत्र नहीं दिया इस से पहले भी अनेक अफसरों पर मंत्री जी आयोग की सिद्ध हो चुके हैं दीरे दीरे हर वर्क के लोगों का विश्वास खोते जा रहे हैं लिखा है विशेश प्रतिमिती ब्रिश शर्मा ने यह ब्रिश शर्मा कौन है कौन है यह ब्रिश शर्मा उसका कलम तो तलवार से भी तेज़े सर क्यों शाम परशाद जी सत्य वचन राम पशाजी, एक बार आदमी तलवार के वार से बस सकता है, लेकिन उसके कलम के वार से नहीं तुक्ड़े कर दो उस कुत्ते के, लाश मी न पहचान में आये, ताकि हमारे खिलाफ आवाज उठाने से पहले हर कोई अपना अंजाम सोच ले जानती हो संद्या, मैं तुम्हें यहां क्यों लेकर आया हूँ, जिन्दगी में पहली बार किसी के सामने, अपनी जिन्दगी की किताब का, हर एक पन्ना खोल देना चाहता हूँ, अपने दिल का गुबार निकालने के लिए, ऐसी जगह चाहिए थी, मेरी जिन्दगी में कोई जिन्दगी नहीं है संद्या, हलांके नजर की हद तक पहली ओ दुनिया खरीच सकता हूँ, लेकिन एक दिल ऐसा नहीं खरीच सका, जो मुझसे सच मुछ हमदर्दी रखता हूँ, लेकिन एक हमदर्द से तोफे में तो मिल सकता है, संद्या, मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ, प्यार के माहल में जीना चाहता हूँ, मेरी ख्वाइश को हकीकत का लिवास देना दो, संद्या प्लीज संद्या, अगर तुमारा साथ मिले, तो मैं सब कुछ कुर्बान करता हूँ, उस जिन्देगी की तरफ पलट कर भी न देखूँ, जो जी रहा हूँ मैंने कभी तुमारे अतीत के बारे में नहीं पूछा, नहीं मैं जानना चाहता हूँ, बस संद्या के साए में कुछ पल गुजारने को मिल जाए, यही बहुत है मेरे लिए कोई बदनसीब ही होगी, जो आप जैसे महान इंसान का तौफा कुदूल करना अपना साभागे न समझी, और मैं वैसे ही बदनसीब हूँ, किसी की बच्चे की मा, किसी और की पत्ली बनना मेरा अधिकार नहीं है मैंने तो सिर्फ दिल पर अधिकार चाहा है संद्या, शरीर पर नहीं माफ केजी करवरलाल जी, जिसके शरीर का कोई अंग कटा या तूटा हो, वो जानवर भी बली नहीं चड़ाया जाता मैं किसी जालिम के शिकंजे में गयत हूँ, मुझ जैसे यारत, आप जैसे महन इंसान के साथ नहीं रह सकती, माफ कीजी मुझे ठीक है दोस्त, चलो इस वराने से निकल कर, अपने अपने दुन्या में चले सब्सक्राइब कर दोस्त, अब उसके आदमी मुझे और मैं सारे परिवादी नहीं चाहिए, अब उसके आदमी मुझे सरकार को मार डालना चाहते है, सरकार हमें बचा लीजिए, सरकार, हमें बचा लीजिए सलीम, इन्हें अंदर ले जाकर फरस्टेट दो, जल्दी देखे शर्माजी, घबराने की कोई जरूरत नहीं, आप जितना उनसे डरेंगे, वो लोग आपको ज्यादा सताएंगे आप लोगों की वज़े से हम बच गए, वरना वो लोग अब तक हम सब को मार डालते हैं वो हराम खोर हर किसी को अपने पेरों तले कुचल देना चाहता है, इसका एक ही इलाज है, कि उसके पेर काड़ दे जाए देखिए शर्मा जी, आप मेरी बात सुनिए, जो कुछ भी आपके साथ हुआ है, अगर आप अदालत को बताने को तयार है, तो आपकी तरफ से मैं मुकत्मादार कर देती हूँ, कि आपके साथ अत्याचार हुआ है कानून आपका साथ देगा, डरने की कोई बात नहीं है, मैं डरता नहीं हूँ, मैं उन पत्रकारों में से हूँ, जो सच्चाई लिखने से नहीं डरते, मैं अदालत में उसके बारे में सब कुछ बता दूँगा यह रानर, स्वेकंद्रदेश के राज्य सरकार में मंत्री होते हुए, जिनके कांदों पर कानून और न्याई की जिम्मेदारी है, मंत्रशी सूरज प्रकाश ने एक पत्रकार पर अत्याचार किये और उसे घायर कर दिया, क्योंकि उस बिचारे ने अपने अख़बार में इनके बारे में सच्चाई लिखती, मंत्री जी के पास ताकत हो सकती है, लाखों की भीर इनके पीछे हो सकती है, करोडों की दौलत इनकी तिजोर्य में हो सकती है, लेकिन इन्हें किसी पर अत्याचार करने का को अधिकार नहीं, ये सहर नहीं किया जा सकता, अगर ऐसे अत् जातंत्र से विश्वास उठ जाएगा मेरी अदालत से बिनती है कि अपराद साबित होने पर अपराधी को कठोर से कठोर दन दिया जाए That's all, Your Honor Any cross examination? Yes, Your Honor Mr. Visharma आप बिना किसी खौफ के अदालत को वो सारी खटना सुनाएंगे Your Honor मैंने अपने अखबार में मंत्री सूरज परकाश के खिलाफ लिखा इसलिए उन्होंने अपने आद्मियों से मुझ पे हमला करवाया ये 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 सब जूट है कनवरलाल और संध्या देवी ने मुझे ये नाटक करने पर मजबूर किया है कनवरलाल और संध्या देवी के अवैद संबंध तो बहुत दिनों से और अक्सर कनवरलाल अपना काम निकालने के लिए संध्या देवी को मुख्य मंत्री के बंगले पर भी बेचते हैं उस प्राइवेट बंगले में संध्या देवी मुख्य मंत्री से कनवरलाल का हर छोटा बड़ा काम अपनी खूपसूर्ती इस्तेमाल करके करवा लेती जब मुझे सच्चाई का पता चला तो कनवरलाल ने मेरी जबान बंद करने की कोशिश की और लालश देकर इन मंत्री जी के खिलाफ चापने के लिए कहा कि और जब मैंने साफ इंकार किया तो मुझे जान से माठ डालने की धंकी दी मुझे ये जूटा मुकदम दायर करने में अजबूर किया कि अब अपनी जान के डर से मैं ऊसका कहा करने पर मजबूर हो गया अथकाष कर संध्या देवी जो पैसों के लिए अपने शरीर का सौदा करती है वो कंवरलाल जो अपने काम निकालने के लिए इसका शरीर इस्तेमाल करता है सरकार इन दोने मिलकर मंत्री जी को इस जूटे केस में पसाने का ड्रामा मुझसे करवाया है मैंने सच्चाई बेयान कर दी है यूर ऑनर मगर ये लोग मुझे जिन्दा नहीं चोड़ेंगे सर मैं अपनी सुरक्षा की भीक मांगता हूँ मुझे और मेरे खानदान को सुरक्षा परदान कीजिए यूर ऑनर सुरक्षा परदान कीजिए यूर ऑनर मैं मूर्थी महादय हमें कोई अफसोस नहीं है कि हम यहां दालत में खड़े हुए हैं आजकल कुछ लोग मंत्रियों को लुटेरों और डाकों की उपमा देती हैं दरसल हम उन्हें बताने के लिए यहां खड़े हुए हैं कि असल में अपराद ही कौन है और अपराद किन प अपर्पित करती आए आखरी सांस तक हम जनता की सिवा करते रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए नियाइश्रिष्ट हमारी सरकार का धांचा नहीं बदल सकता हमारा देश इसी प्रकार बिना समिधान बदले हुए जनत अंत्र और प्रजातंत्र की छवी बनाए हुए प्रगत इसी लगे हमारी विहू रचना अब समझ में आया है कि हम कितने चतुर और शक्तिशाली हैं आधालत तक धोखा खा गए समाज के सामने तुम और तुम्हारे परमित्र संध्या के माथे पर कलंक कटी का लग गया बड़ा समय लगएगा तुम दोनों को इस अपमान से पीछा चुड़ाने में कनवर एक और शुब सूच न ले लो प्रिधान सभा की अगली बैठक में हमारे विश्वास पातर साथ ही एक विश्वास प्रस्ताव पेश करेंगे और दूसरे दिन इस राज्य का मुखिया बदल जाएगा और उसी पल हम इस राज्य के नई मुख्यमंत्री बनेगे तत पश्चात चौबीस घंडे की अंदर हम तुम्हारा नामों निशान मिटा देंगे कनवर लाल बाबुजी बाबुजी हमें माफ करतीजिए पेरे पती को चान से मारने की धंकी देकर आपके खिलाफ गलत बयान दिलवाया है मैं जानता हूँ आप चिंता मत किजिए बच्चों को लेकर घर जाएए आप लोग सभी विधायकों को लेकर रामदीप वाले बंगले पर पहुंचिए और अविश्वास प्रस्ताव पर हाश्ताक्षा करा लीजिए जिसे धन चाहिए धन और जिसे कुर्सी चाहिए उसे कुर्सी का आश्वास अज़िए पॉरण चलिए रामपाशाजी सलीम यह क्या हो रहा है सर सूरज प्रकाश बार बार आपके सबर को ललकार रहा है आज उसकी आवाज हमेशा के लिए बंद करके ही आपको अपनी शकल दिखाएंगे आज सुरज प्रकाश के नाम के साथ सुरज की उपादी लगा करे रहेंगे सर कम ओन जगन सलीम सुनो जगन आपकी तब्ले ठीक नहीं आप इस्राम कीजिए हमारा विश्वास परस्ताव कल विधान सभा की बैठक शुरू होने से पहले ही सफल हो जाएगा इसलिए जम्मोखी मंत्री की इमारत गिरेगी कम सूचने के हमारा वह होना बहुत जरूरी होगा लेकिन सार कनवर के आदमिया आपसे बद्ला लेने के लिए रास्तों पर नजर रख्य हुआ हैं आप कार के बजाए हेलिकॉप्टर से जाएगे हम बाहर उठी जाएंगे अगर वह हमें मारना चाहते हैं तो उन्हें कोशिश करने दीजिए हम सुरक्षा के बहाने उन्हें एंकाउंटर में समाप्त कर सकते हैं आजी साब यस साब अब रास्ते में सुरक्षा चुपड़ियां और बढ़ा देजिए यस साब कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं यस साब कर दो, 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 क वाज जो एखरने कंगे ढाले जुर्टन το विहारे website जुवट जुबजजए जुवटे जुवटे जुदगे वढ़े conten hilar और पक्मोरा हरा और बर बंभाः हो नग Rainbow कि ट्रव माल पिर ज्योंग अगर छिए कि लुज कि अगे यह में पोर कि इन आज़ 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 मुपा था सुराइप कर था है प्रज़ रप्रवाइप मुपा था मुपा दो प्रज़ अग्र अगर किसी ने आगे ब्लबने की तो की कोशिश की तो मैं इसे कोलियों से भूंदूँगा हेक दो ये रिवल्वर हेरो, ओके गुद्बान मंत्री साहेब हुँगा चयक carrot जगन, जगन, क्या हो जगन? सर, जगन, लोगों ने तलीम को आप डाला सर हम लोगों ने अपना पादा पूरा नहीं किया नहीं, नहीं जगन, नहीं जगन, नहीं जगन, जगन कियां को जगन, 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 जगन What? 50 बजन्युची नहीं、 जगर जगर। जगर जगर... जगर। नहीं कि मजी आसदोग! क्या करें है नहीं संध्या अब वो कमीना जिन्दा नहीं रहेगा नहीं मैं उसके शरीर में गोलियों के इतने छेद देखना चाहता हूं जिन से उसकी मौत से पहले खुन की एक एक बुन बहकर देखर जाएगा अगर इस वक्त उसे मात दिया गया तो वो शहीद कहला हैगा इत्यास में उसका नाम दिखा जाएगा हमी तो जन्दा किसा में उसकी चेहरे से नकाब अठाकर उसका अपनी रूप दिखाना चाहिए नहीं संध्या मात के अलावा कोई कानून कोई आतारत उसे सदानी दे सकती इत्यास इस बात का गवाए छड़ा मुझे सुनी मेरी पार्स मैं कहके सुनीए टूप बाकर छूप घुुल दिखाया हमार कुर तो तुर। बाकर जिखाना में उसके उसका तुर दूबा़ परेद षेका हमना अभर परेद तुर करेत दिखार उसके परना भूकर ञुप तुरे परिशाय जिखाद التरेंस तुरायो बार, तुरत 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 बार, इसलिए बुलाई है कि आमने सामने बैठ कर सारी बाते तैह हो जाएं। मुख मंत्री बनने के बाद आप किसको और क्या देना चाहते हैं। तरहाई के इलाके से किसी आदमी को मंत्री बनाने की जुरूरत नहीं है। वहां के एक आदमी को किसी उपजाओ विभाग का चेयर में बना देंगे। अब रहा मेडिकल और इंजिनिरिंग कालेज की सीतों का सवाल। आपको कितनी सीटे चाहिए। हमारे इसे में कितनी आएंगी। लाइसेंस और कोटा पास करने में आपका क्या इसा होगा। यह सारे फैसलिक हम पहले ही करने तो अच्छा है। भाई जी हम लोग तो लग गये हैं जूतों में दाल बांट हैं। आप कुछ चिंदा करते हैं। हम वोखी मंतर को अपने भले के लिए थोड़ी बनना है। हम तो चाहते हैं कि हम आपकी कुछ सेवा कर सकें। आप लोगों के सुखी जीवन का कुछ परबंदी कर सकें। आप निश्चिंत रगी। आपके किसी व्यक्ति को कोई अश्व इधा नहीं होगी। हम आपके शुषय आपके बनाए हुए। हमें अपनी सरकार को चलाने और उसे मजबूत बनाने के लिए एकता से काम देना पड़ेगा। अगर हम इसी तरह अपने अपने स्वार्थों को लेकर लड़ने लगे। तो विधान सवा में बैठनी की जगह सडकों पर बैठकर भीख मागनी पलेगी। अब सारे विधायकों को बुलाईए और उसे हस्ताक्ष ले लिजे भाईजी। चलिए चलिए सारे विधायकों को बुलाईए। कर दोजिए टाजिए झाल याज खरक दुट הקो काँछ ब lazy ऑाजर मुट कर दो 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 का suisरा ची कर दोदूक्ट। कर देंदे थत कर दोड़ कर दो हम आजिए झाल लुटत ब टो रहले को दो घजिए एक मुटत मुटत भी है seu थे उने अचल दोले रहार बनना कुरेश प्रकाश तेरा अंत आ गया गिन ले अपनी चंद सांसे और कर ले हर सांस पर अपने पापों का प्राइश चेट ताके अगले जनम में तो इस धर्ती पर बोज ना वने तुम हमारे खुन से हाथ रणके एक और खुन का इल्जाम तुम अपनी गर्दर पर क्यों नहीं ना चाहते हो तुम देखो तुम तुम चाहो तो हमारी पहुंच हमारे पद हमारी ताखत से का फाइदा उठा सकते हो विन्ज सकते हैं रूक जाएये. संध्या, तुम, यहाँ ? नहीं, संध्या. संध्या तुम है हमारी पड़ी represents तो हम तुमारे किसी काम नहीं आए पर आज जब हमारे सर्पर मौत मर्ला यहे है तो तुम यहां हमेरी जान पर जाने के लिए आही हो नहीं, हमें मरते वक्षनिदा मत करो संधिया इस जैसे इनसान से जिन्दगी की भीग मांगने से बेता है कि हम इसके हाथों मौत खुबूल कर ले संधिया, हमें बचाने के लिए कहीं तुमने इसके सामने ये रास्तों नहीं खोल दिया कि हम तुम्हारे बच्चे के बाप हैं संधिया का सुहाग, सूरज प्रकाश किये हमें व occupation का सामा इसके हमें, किये अभाइ सुमने कमें नहीं जारव सुमने रुक जाएए इस पर ज्यादा गोलियां बर्बाद मर्द कीजी थोड़ी देर के लिए सांसें इसे भीख में दे देते हैं इसकी मुक्ति के लिए हमें से कुछ दीख्षा देना चाहते हैं आप चाहिए ओ किसे ची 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 देखा कनवर कैसा भ्यान कंत हुआ है तेरा अब तेरा जाने का समय आगया है बालक तेरी आखरी सांसे हमारे चरणों में निकलेंगी जानता है तेरी मरने के बाद संध्या का भविश्य क्या होगा सरकार इसे गुंडों का साथ देनी के जुर्म में जिल की सलाहों के पीछे डालतेगी और इसका ये बच्चा गलियों का बिखारी बन जाएगा जैसे कि तू अपने बच्पन में था हम चाहते हैं कि तू नर्क में जाने से पहले इनका अंत सोच सूच कर तड़बेंगे अब हम राज करेंगे ये कांटा भी निकल गया आज हमारे लिए बड़ा ही खुशी का देन है कंदवर हमारे चरणों में पड़ा हुआ है अब बुद्धियत विनाराश काले विपरीत बुद्धी सूरस तक पहुचने चला था अरे वाँ सूरस पकाश राज तेरे नसीब में भी नहीं है अब तो तेरे कदमों में पड़ा राजा राजा कनवर लार है संधिया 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 ना मेरी पैदाश प्यार का नतीजा है ना मेरी परवरिश हमदर्दी की कौद में हुई है लेकिन चीच आता है के मात प्यार की बाहों में सिमट करो संधिया संधिया सं... झाल झाल